Hello everyone, मैं प्रियंका कुक विद फूडीज में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम gulab jamun बनाएंगे, बिल्कुल परफेक्ट नाप के साथ बनाएंगे और बिल्कुल हलवाई जैसे बनके तैयार होंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं gulab jamun बनाना। ये वीडियो आप एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें बीच बीच में हम ट्रिक भी बताते रहेंगे। Gulab jamun बनाने के लिए सबसे पहले हम उसके लिए चाशनी तैयार करेंगे। एक बर्तन में हमने 500 ml पानी डाला है और ये हमारी 3.5 कप लगभग 800 ग्राम शुगर है और इसको डाल देते हैं और इसको मेल्ट होने तक चलाते हैं। देखिए हमारी चीनी मेल्ट होने लग गई है और इसको एक उबाल आने देते हैं। देखिए इसमें एक उबाल आ गया है और इसकी चाशनी हमें एक तार वाली बनानी है क्योंकि बहुत गाढ़ी चाशनी नहीं बनेगी, गाढ़ी बनेगी तो gulab jamun रस नहीं पिएगा। और इस समय हम आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा हमारे gulab jamun में। और इसको थोड़ा सा चला लेते हैं और फिर इसको चेक करते हैं। देखिए चाशनी में चिपचिपापन आ गया है, लेकिन अभी तार नहीं बन रहा है तो इसको थोड़ी देर और चला देते हैं और एक तार की चाशनी हम बनाएंगे इसकी। देखिए लगभग एक तार की चाशनी बन गई, हम फिर से चेक कर लेंगे और इसी समय हम गैस को बंद कर देते हैं। अब एक बड़े बर्तन में हमने ये 300 ग्राम खोया लिया है, बिल्कुल सॉफ्ट वाला है और इसको हाथ से हथेलियों की मदद से हम रगड़ रगड़ के इसको और सॉफ्ट कर लेते हैं। पाम से ही हमें रगड़ना है इसको, बहुत अच्छे से हम इसको रगड़ रगड़ के मैश करते हुए बिल्कुल सॉफ्ट बना लेंगे खोए को और भी। अब इसमें हमने 150 ग्राम छेना लिया जो पहले से ही हमने कद्दूकस करके रखा था, वो सारा छेना हम इसमें डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हथेली की सहायता से रगड़ते हुए मिक्स करेंगे, जिससे खोया और छेना आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए और बहुत एक फ्लफी सा डो तैयार हो। और इस प्रोसेस को हम 4 से 5 मिनट तक बिल्कुल ऐसे ही रगड़ रगड़ के तैयार करते रहेंगे। देखिए हमारे 4 से 5 मिनट हो गए और कितना हमारा डो सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम 1/4 छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे और हमने ये 60 ग्राम मैदा करके रखी हुई थी, वो थोड़ी थोड़ी करके इसमें हम डालेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस प्रोसेस को हम हथेली से रगड़ रगड़ के ही मैश करेंगे और मिक्स करेंगे, इससे हमारे gulab jamun बहुत सॉफ्ट बनेंगे। और मैदा हम थोड़ी थोड़ी करके ही डालेंगे, एक बार में हम सारी मैदा नहीं डालेंगे, फिर उससे गुठलियां पड़ने का डर रहता है।
और ऐसे ही मैश करते हुए डो तैयार करेंगे और इसी प्रोसेस में हम थोड़ी थोड़ी मैदा डाल के इसको मैश कर लेते हैं। देखिए कितना सॉफ्ट डो तैयार हो रहा है। बाकी जो मैदा बची वो भी हम सारी इसमें डाल देते हैं और इसी समय हम इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे, वो भी खूब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। हथेलियों की सहायता से ही हम इसे मिक्स करेंगे, इससे हमारे gulab jamun बहुत सॉफ्ट बनेंगे। और ऐसे ही रगड़ रगड़ के हमें बनाना है। gulab jamun बनाना मैंने अपनी मम्मी से सीखा है, उनके बहुत ही सटीक gulab jamun बनके तैयार होते हैं। अब हम 5 से 7 मिनट तक इसको बिल्कुल इसी प्रोसेस में ऐसे ही रगड़ रगड़ के मैश करते रहेंगे और बिल्कुल फ्लफी सा डो तैयार कर लेंगे। देखिए बहुत सॉफ्ट हमारा डो तैयार हुआ है, इसमें कहीं भी क्रैक नहीं आ रहा है। और एक हम गोली बना के देख लेते हैं gulab jamun की। अगर कहीं फटे फटे से आ रहा है गोली में तो हम इसको 2-4 मिनट और रगड़ेंगे, लेकिन कहीं भी क्रैक नहीं आ रहा। बहुत चिकनी हमारी गोली बनके तैयार हो रही है। अब एक गोली हम घी में डाल के देख लेते हैं। हमें आंच इतनी ही रखनी है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसको नहीं बनाना है। और इसको चेक करेंगे कि हमारे gulab jamun फट तो नहीं रहे हैं। अगर नहीं फट रहे हैं तो बिल्कुल परफेक्ट है। अगर फट रहे हैं तो इसमें 1 चम्मच मैदा डाल के हम 5 से 7 मिनट और रगड़ लेंगे। देखिए ये अपने आप ऊपर आ गया है और इसको ऐसे ही हमें रोटेट करते हुए चलाना है। इसको छूना नहीं है क्योंकि चम्मच लगाएंगे तो ये फटने का डर रहेगा। देखिए हमारा बिल्कुल परफेक्ट gulab jamun बनके तैयार हो रहा है, कहीं भी नहीं फटा है, तो इसके मतलब हमारा डो बिल्कुल परफेक्ट है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट gulab jamun सिक गया है। अब इसको हम निकाल लेते हैं और तुरंत हम चाशनी में डाल देंगे जो हमने चाशनी बना के रखी थी। चाशनी गर्म होनी चाहिए। और ऐसे ही हम सारे gulab jamun डालेंगे, एक एक करके हम इसमें डालते हैं और बहुत ज़्यादा ओवर क्राउड नहीं करेंगे, जितनी स्पेस होगी हम उतना ही इसमें डालेंगे। और बिल्कुल आंच का हमें विशेष ध्यान रखना है कि आंच बिल्कुल इतनी ही तेज होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा तेज आंच नहीं होनी चाहिए। और इसको कौचे से हम छुएंगे भी नहीं, बस घी को रोटेट करेंगे, घी के सहारे ही वो गोल गोल अपने आप घूमेगा।
देखिए खूब अच्छे से सिक रहा है और छूट गया है। और इसको हम ऊपर से ऐसे ही रोटेट करते हुए घुमा देंगे, क्योंकि नीचे थोड़ी आंच तेज लग रही थी तो इसलिए एक तरफ से थोड़े काले काले चित्ते से पड़ गए, लेकिन अभी जब बराबर से सिकेगा ना तो बिल्कुल बराबर से चारों तरफ से सिक जाएगा ये। और बिल्कुल इसको मीडियम फ्लेम पे हमें ऐसे ही घुमाते हुए ही, लगातार चलाते हुए ही तलना है। देखिए लगातार चलाते हुए बिल्कुल परफेक्ट हमारे gulab jamun बनके तैयार हुए हैं। अब इसको हम निकाल लेंगे और तुरंत चाशनी में डाल देंगे। लगातार हमें इसलिए चलाना है कि जिससे चारों तरफ से बिल्कुल बराबर से सिके। और ऐसे ही हम सारे gulab jamun निकाल के चाशनी में डाल देते हैं और दूसरा घान भी हम इसमें फिर तलने के लिए लगा देते हैं। देखिए दूसरा बैच भी हमारा लगभग तैयार हो गया है और इसमें जो जो तैयार होते जाएंगे उनको हम चाशनी में निकाल के डालते जाएंगे। और ऐसे ही हम सारे gulab jamun फ्राई करके चाशनी में डाल देंगे। देखिए हमने सारे gulab jamun फ्राई करके डाल दिए। अब इसको ढक के 2 घंटे के लिए रख देते हैं। देखिए हमारे 3 घंटे हो गए हैं और इसने रस खूब अच्छे से पी लिया है। अब इसको हम एक काट के दिखाते हैं कि कितने सॉफ्ट हमारे gulab jamun बनके तैयार हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। दोस्तों कुछ बातों को हम ध्यान में रखेंगे तो हमारे gulab jamun बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। जैसे हमें नाप बिल्कुल सही मात्रा में लेनी है। इसको तलने के लिए हमें मीडियम फ्लेम पे ही तलना है और लगातार चलाते हुए तलना है और कौचे से छूना नहीं है। और इसको जब हम चाशनी में डालेंगे तो चाशनी में डालने के बाद इसको 2 से 3 घंटा रखेंगे, जिससे ये रस अंदर तक खूब अच्छे से पी ले। दोस्तों अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो PLEASE LIKE और कमेंट करिए, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे आपको आने वाली रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। दोस्तों आप मुझको अदर प्लेटफॉर्म पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहां से देख सकते हैं। दोस्तों हम फिर हाजिर होंगे एक नई रेसिपी के साथ। नमस्कार।